भारत बनाम श्रीलंका के मैच में स्टार परफॉर्मेंस रहे हैं मोहम्मद शमी, जिन्होंने इस मैच में पाँच विकेट अपने नाम किए हैं और इस मैच में एक रिकॉर्ड भी तोड़ा है। इस दौरान शमी भगवान का थैंक यू करने के लिए ज़मीन पर बैठे भी नज़र आए, लेकिन उनका भगवान को शुक्रिया अदा करने का तरीका पाकिस्तान को नागवार गुजरा है। क्या है पूरी कहानी? चलिए जानते हैं।
वर्ल्ड कप 2023 में टीम इंडिया का बेहतरीन प्रदर्शन जारी है। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में गुरुवार को खेले गए मैच में टीम इंडिया ने श्रीलंका पर विशाल जीत दर्ज की। रोहित ब्रिगेड ने श्रीलंका को 302 रनों से शिकस्त दी। टूर्नामेंट में टीम इंडिया की ये सातवीं जीत है और वो अब तक अजय रही है। टीम इंडिया की जीत में तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी का अहम रोल रहा है। शमी ने पाँच ओवर में अठारह रन देकर पाँच विकेट लिए। शमी ने टूर्नामेंट में दूसरी बार पाँच विकेट झटके हैं। तीन मैचों में उनके चौदह विकेट हो गए हैं। इसके साथ ही वर्ल्ड कप में वो भारत के सबसे सफल गेंदबाज बन गए हैं। शमी ने जहीर खान और जवागल श्रीनाथ के चौवालीस चौवालीस विकेट के रिकॉर्ड को तोड़ा है। शमी के नाम 45 विकेट हो गए। श्रीलंका के खिलाफ शमी ने पाँच विकेट लेने का जश्न खास अंदाज में मनाया था। शमी के पाँचवें शिकार कसुन रजीथा बने। वो स्लिप में गिल के हाथों आउट हुए। विकेट लेने के बाद शमी घुटने के बल ज़मीन पर बैठ गए और ईश्वर का आभार व्यक्त किया। हालाँकि पाकिस्तान के कुछ पत्रकारों को यह पचा नहीं। उनका आरोप है कि शमी सजदा करने वाले थे, लेकिन उन्हें ऐसा नहीं करने दिया गया। पाकिस्तान के बिलाल खान ने एक्स पर लिखा है कि मोहम्मद शमी ने सजदा करने की कोशिश की, लेकिन उन्हें याद आया कि वो भारतीय हैं और इसके लिए उनकी आलोचना होगी। वहीं एक और ट्विटर यूज़र ने लिखा कि शमी को सजदा करने से क्यों रोका गया? शमी के लिए मुझे दुख है। उन्होंने तंज कसते हुए आगे लिखा है कि शमी ने भारत की सच्ची तस्वीर पेश की है। भारतीय मुसलमान अपनी आध्यात्मिक भावनाओं को व्यक्त करना चाहते हैं, लेकिन भारत में हिंदुत्व मानसिकता से डरते हैं और इसका एक उदाहरण इरफान पठान है, जो हर दिन जोकर बनकर और पाकिस्तान क्रिकेट टीम का मज़ाक उड़ाकर खुद को एक वफादार भारतीय साबित करने की कोशिश करते हैं। एक कड़वी सच्चाई है, लेकिन शमी का सजदा करने में तुरंत अनिच्छा महसूस करना इस बात का आदर्श उदाहरण है कि भारत में मुसलमान कितनी घुटन में हैं। टीम इंडिया ने इस जीत के साथ सेमीफाइनल में जगह पक्की कर ली है। सात मैचों में उसके चौदह अंक हो गए हैं और वो पॉइंट टेबल में पहले स्थान पर है। मैच की बात करें तो टीम इंडिया ने पहले बल्लेबाज का न्योता मिलने पर 50 ओवर में आठ विकेट के नुकसान पर तीन सौ सत्तावन रन बनाए। जवाब में श्रीलंका की टीम लगभग 19 ओवर में 55 रन पर ही ऑल आउट हो गई। मोहम्मद शमी ने पाँच, सिराज ने तीन, बुमराह और जडेजा के खाते में एक एक विकेट आया।